गंगरेल बांध, जिसे रविशंकर सागर के नाम से भी जाना जाता है, गंगरेल बांध निर्माण के लिए सन 1965 में सर्वे का काम शुरू हो चुका था। सबसे पहले ग्राम सटियारा के पास बांध बनाने के लिए जगह की तलाश की गई, पर तकनीकी कारणों के चलते यहां बांध का निर्माण संभव नहीं हो सका। इसके बाद वर्तमान जगह पर गंगरेल गांव के पास दो पहाड़ों के बीच इसका निर्माण करने का निर्णय लिया गया। इसका शिलान्यास 5 मई 1972 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया था। बांध 1978 में बनकर तैयार हुआ। 32 टीएमसी क्षमता वाले इस बांध का जलग्रहण क्षेत्र मीलों तक फैला है। 15,000 क्यूसेक पानी की क्षमता वाले इस बांध में कुल 14 गेट बने हुए हैं। बरसात के दिनों में बांध के गेट खोलने पड़ते हैं और तब यहाँ का नज़ारा बेहद शानदार हो जाता है। गंगरेल बांध छत्तीसगढ़ का सबसे लंबा बांध है और इसे महानदी पर बनाया गया है। वास्तुकला की एक अद्भुत उपलब्धि, बांध की लंबाई 1830 मीटर है। इसकी ऊंचाई 30.5 मीटर है। यह धमतरी जिले में स्थित है, जो धमतरी के मुख्य शहर से लगभग 15 किलोमीटर और रायपुर से 90 किलोमीटर दूर है। गंगरेल बांध को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने पूरे प्रयास किए हैं और इसी कारण से देश विदेश के लाखों पर्यटक यहां प्रत्येक वर्ष घूमने के लिए आते हैं। गंगरेल बांध परिवार या दोस्तों के साथ मनोरंजक गतिविधियों का आनंद लेने के साथ साथ jet skiing, water surfing, water skiing, scuba diving, sailing, parasailing और काइट सर्फिंग जैसे अत्याधुनिक जल क्रीड़ाओं का आनंद लेने के लिए भी एकदम सही है, जिससे यह देखने में एक सुखद दृश्य बन जाता है। पानी के किनारों पर कई रिसोर्ट और रेत के टीले हैं, जो इसे मिनी गोवा का रूप देते हैं। गंगरेल बांध के आसपास के क्षेत्र का रखरखाव बहुत बढ़िया है और यहाँ सुंदर उद्यान है तथा जलग्रहण क्षेत्र का सुंदर दृश्य दिखाई देता है। बांध पर अक्सर मनोरंजन के लिए लोग आते हैं। वे हरे भरे लॉन में टहल सकते हैं और नदी के किनारों को जी भरकर देख सकते हैं। उदाहरण के लिए, जल क्रीड़ा हाल ही में शुरू हुई है और बहुत प्रसिद्ध है। और बहुत प्रसिद्ध है। विशाल जलग्रहण क्षेत्र में है।
ये सुविधाएं छत्तीसगढ़ पर्यटन विभाग द्वारा उपलब्ध कराई गई हैं और इनकी कीमतें थोड़ी अधिक हैं। जो लोग पानी में उतरना पसंद करते हैं, वे निश्चित रूप से अपनी सवारी का आनंद लेंगे। इस बांध का निर्माण विभिन्न गतिविधियों, सिंचाई, बिजली उत्पादन जैसे आवश्यक कार्यों के लिए किया गया था और साथ ही भिलाई स्टील प्लांट और रायपुर शहर को पानी उपलब्ध कराने के लिए भी। गंगरेल बांध आगंतुकों को पानी की सवारी और पानी की गतिविधियों के साथ साथ विशाल हरे भरे बगीचों के माध्यम से ताजगी का एहसास कराता है। यात्री गंगरेल डैम के पास ठहरने का विकल्प भी चुन सकते हैं। बर्डीहा लेक व्यू कॉटेज, जिसे गंगरेल डैम रिजॉर्ट भी कहा जाता है, डैम के सबसे नज़दीक एक प्रसिद्ध रिजॉर्ट है। वे लकड़ी के कॉटेज और कमरे उपलब्ध कराते हैं, जैसा कि उनके नाम से पता चलता है। यात्री लकड़ी के डीलक्स लग्जरी कॉटेज और एयर कंडीशन कमरों में से चुन सकते हैं। गंगरेल बांध में चौदह गेट है। 2018 में चौदह गेट खोले थे, उसके बाद 18 जुलाई 2022 में 14 गेट खोले थे। बीते कुछ वर्षों में बरसात अच्छी नहीं होने कारण सिर्फ किसानों को खेतों के सिंचाई के लिए बांध से कम मात्रा में पानी छोड़ा गया था, लेकिन 2022 में लगातार बारिश हो रही थी और पानी की आवक अधिक थी। गंगरेल बांध 16,704 एकड़ में फैला हुआ है। छत्तीसगढ़ राज्य के बड़े बांधों में से महानदी पर बने गंगरेल बांध की खूबसूरती सभी को लुभाती है। गंगरेल बांध तक कैसे पहुंचें? राजधानी रायपुर से गंगरेल डैम की दूरी करीब 90 किलोमीटर है। धमतरी शहर से बांध करीब 11 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। रायपुर से धमतरी के लिए प्रतिदिन बस सेवा संचालित है। धमतरी शहर से बांध तक टैक्सी और ऑटो से जाया जा सकता है। यहाँ से नज़दीकी एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन रायपुर है। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो में लाइक, कमेंट करें। वीडियो को शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।